स्वतंत्रता दिवस की आप सभी को बहुत बहुत बधाई आज मैं अपने इस चैनल के माध्यम से आप सभी को स्वतंत्रता देश के सभी निवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूं आज भारत 15 अगस 2022 को अपना 76 वाग स्वतंत्रता दिवस मनाने जा रहा है इसी दिन 1947 को भारत से ब्रिटिस साशन का अंत हुआ था और स्वतंत्र भारत की स्थापना हुई थी 200 वर्स तक अंग्रेजों ने हम भारतियों पर राज किया सत्रहवी सताबदी की शुर्वात से अंग्रेज व्यापारी बनकर हमारे भारत में आये व्यापार करने के लिए हमारे भारत में आये और East India Company की स्थापना की जिसके बाद अपनी सैन्यताकत बढ़ा कर 1757 में 85 का युद्ध जीत कर भारत में अपना पैर जमाना शुरू कर दिया धीरे धीरे ब्रिटिस East India Company ने संपूर भारत पर अपना अधिकार जमा लिया भारतियों को ये गुलामी पसंद नहीं थी हमें अपने देश पे दूसरे लोगों का अधिकार पसंद नहीं था भारतियों ने लडाई लड़ी भारतियों ने आजादी के लिए कई संघर्स किये प्रथम संगर्स 1857 में रानी लक्ष्मी बाई तात्या टोपे मंगल पांडे जैसे वीरों की अध्यक्षता में हुआ आजादी की लड़ाई जारी रही भगत सिंग चंद्र से खर आजात सुभास चंद्र बोस महात्मा गांदी सभी ने अपनी अपने तरीके से लड़ाई रड़ी शांती से लड़ी आंदोलों से लड़ी युद्ध से लड़ी संग्राम से लड़ी हमने लड़ाई लड़ी फिर जाकर 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ आज मैं अपने इस चैनल के माध्यम से सभी बच्चों बड़ों से ये कहना चाहूंगी कि आजादी की कीमत समझें इसके लिए हमारे कितने वीर जवान सहीद हो गए आज हम जो स्वतंत्र भारत में सांस ले रहे हैं ये सब उन्हीं की कुर्बानी से है आजादी के लिए कुर्बान हुए सभी स्वतंत्र का सेनानियों को हम नमन करते हैं मैंने अपनी स्पीच में 200 वर्ष का जिक्र किया कि 200 वर्षों तक अंग्रेजों ने हम पर राज किया इस दर्द को इस भावना को हम और हमारे बच्चे उतनी अच्छी तरीके से नहीं समझ पाते क्योंकि हम स्वतंत्र भारत में पैदा हुए पर अभी दो वर्ष पहले दोरोना नाम की महमारी हमें अपना गुलाम बनाया हम पर राज किया हमारी आजादी छीन लिए आज बच्चे पूछते हैं आजादी क्या है तो मैं कहती हूँ पहले तुम्हें हर समय मास्क लगाना पड़ता था बाहर तुम नहीं निकल सकते थे खेल नहीं सकते थे इस्पूल नहीं जा सकते थे दोस्तों से नहीं मिल सकते थे ये दो वर्षों की बात मैंने उनकों बताई आज 2022 में हम दो आजादी मना रहे हैं आज हम सब बिना मास्क के अपने दोस्तों के हाथ में हाथ डाल कर खुली हवा में सांस लेते हुए स्वतंत्र का दिवस मना रहे हैं ये है आजादी मैंने बच्चों को बताया ये है आजादी तुमने जो बंधन महसूस किया इन दो सालों में उससे जो तुम आजाद होने के बाद जो खुशी महसूस कर रहे हो ये है आजादी हम सब ने 2022 से महामारी से आजादी की लड़ाई लड़ी है जो हमारे अपने नहीं रहे वो हमारे शहीद हैं जो कोरोना से लड़कर आज हमारे साथ हैं वो फाइटर्स है हम सब ही ने इन दो सालों में कोरोना के साथ संगर्स की मुझे आज भी वो दिन याद है जब प्रथम लाकडाउन हुआ था अचानक स्कूल ऑपिस मार्केट सब बंध हो गये थे घर से बाहर हम नहीं निकल सकते थे वो दिन याद है हमें जब सबने एक साथ मिलकर अपने घरों की बालकनी में आकर अपनी छटों में जाकर घंटे बजाये थे थाली बजाई थी और दूर से एक दूसरे को देखकर सांत्वना दी थी कि हम सब साथ हैं इस लड़ाई में हम सब साथ हैं दूर होकर भी हम एक साथ हैं तब हमारे अंदर भी एक पाइट था हम लड़े थे कोरोना से और आज हमें आजादी मिली हैं उस समय बाहर देखो तो पार्थ था पर लोग नहीं थे बच्चे नहीं थे जूले थे पर बच्चे नहीं थे मंदिर था भगवान थे पर भक्त नहीं थे स्कूल था पर स्टूरेंट्स नहीं थे एक अलग ही खामोशी थी एक अलग ही सन्नाटा था हम उस से लड़े और आज 15 अगस 2022 को हम दो आजादी मना रहे हैं आजादी क्या है आजादी की कीमत क्या है यह सब हम बहुत अच्छे से समझ चुके हैं फिर से एक बार आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत बधाई जै हिंद जै भारत मेरा भारत महान धन्यवाद झाल